हेलो एवरीवन, मैं हूं नीलम और स्वागत है आप सबका मेरे चैनल makeup -mantra में। अरे यार, आप लोग देख के मुझे इस तरह डरो मत। आज मैं कोई भी makeup वीडियो लेकर के नहीं आई हूँ। आज होने वाला है meesho haul और ये एक dress का हॉल है जो मैं फर्स्ट टाइम अपने चैनल पे कर रही हूँ। तो आप लोग इसे ढेर सारा प्यार दीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग ढेर सारा प्यार देंगे तो मैं न्यू न्यू dress भी इसी तरह परचेज करते रहूँगी और आप लोग के सामने लाती रहूँगी, दिखाती रहूँगी। तो meesho क्या है मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। meesho इंडिया का नंबर वन रीसेलिंग ऐप है, जहाँ हम बिना इन्वेस्टमेंट किए हुए अपने बिजनेस को कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं ड्रेसेस। मैंने कुछ dress ऑर्डर किए थे। मैंने सारे dress एम साइज़ में ऑर्डर किए थे, क्योंकि एम भी मुझे थोड़ा बहुत ऑल्टर कराना पड़ता है और मेरा हाइट फाइव फीट टू इंचेज है और मेरी आपकी बॉडी भी मेरी जैसी है और हाइट है, तो आप देख सकते हैं कि आपको ये dress कहाँ तक आता है। और मैं dress के पिक वगैरह साइड में लगा दूँगी। आप प्राइस भी आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा, इसलिए आप ध्यान से देखिएगा। और इसके सारे कोड आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। meesho में लिंक नहीं होता है, कोड होता है, तो आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। आप देख के आपको जो dress अच्छे लगे आप उसे परचेज कर सकते हैं।
ये जितने भी dress हैं, मैं आपको इसके बारे में फुल डिटेल देने से पहले ही मैं इसकी पिक और प्राइस आपको साथ ही साथ दिखाते जा रही हूँ, जिससे कि आपको समझ में आ जाए कि ये दिखने में कैसा है और रियल में कैसा आया है। एक्चुअली मुझे ये सूट छोटी आई है, इसलिए मैं आपको पहन के नहीं दिखा सकी और इसका पिक भी मेरे पास खुद का पहना हुआ नहीं है। और इसका कपड़ा कॉटन ब्लेंड है, ये मिक्स कपड़ा में है।
इसका राउंड नेक है और इसमें पर्ल्स की डिटेलिंग दी गई है, सेम कलर का है। और देखिए इसकी बाजू है और बाजू पे भी ये चुन्नट वगैरह बनाए हुए हैं, चुन्नट की डिटेलिंग दे गई दी गई है। और साथ ही साथ ये देखिए इसमें दो लटकन भी लगाए गए हैं जो इस बाजू को काफ़ी खूबसूरत बनाते हैं। मैं ये वेयर करके नहीं दिखा सकती हूँ क्योंकि ये काफ़ी छोटा साइज आ गया है। आप देखिए, इस मैं आपको दिखा रही हूँ हाथ पे, ये हैंड में जाने के बाद कितना खूबसूरत लगता है। ये बहुत ही अच्छा लगता है और एक न्यू लुक आता है निकल करके। और देखिए ये थोड़े से बड़े भी हैं, यहाँ से कट मिलेंगे। और इसमें जो आपको ये मोती वगैरह दिए गए हैं, आप देखिए इसको कितने अच्छे से स्टिच किए हुए हैं पीछे से।
थ्रेड वगैरह पे नहीं है, ये बिल्कुल भी झड़ने वाला नहीं है, बिल्कुल नहीं झड़ेगा, बहुत ही अच्छा है ये। और पूरे ड्रेस आगे से ऐसे हैं और पीछे से भी आपको राउंड नेक ही मिलेगा, थोड़ा सा थ्री इंच तक कट है इसमें और ऑल ओवर आपको पूरी ड्रेस प्लेन मिलेगी। और इसके साथ आपको पैंट भी मिला है जो सीक्रेट पैंट की तरह है, प्लाजो नहीं है ये पूरी तरह से, और सेम कलर में है। ये देखिए प्लाजो नहीं है, सीक्रेट पैंट है। और इसमें आगे की तरफ देखिए, ये पीछे की तरफ है, पीछे की तरफ इलास्टिक दी गई है और आगे की तरफ इस तरह से लुक बनाया गया है। थोड़ा दूर बेल्ट का है, बेल्ट बनाया गया है इसमें। और आपकी कमर इसमें थर्टी एट तक है तो ये आराम से हो जाएगा। और इसमें सबसे अच्छी बात है कि देखिए इसके नीचे जो कटवर्क किया गया है ना, ये बहुत खूबसूरत है और पहनने के बाद तो इतना अच्छा लगता है ना इसका कटवर्क, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी कटवर्क दी गई है, पहनने से बहुत ही अच्छा लुक आता है। और ये सब अंडर फाइव हंड्रेड है। थोड़े बहुत रेट है जो meesho पे ऊपर नीचे होते रहते हैं, तो ऐसा नहीं बोलिएगा कि हाँ आपने जो रेट बताया उससे थोड़ा बहुत कम है या ज़्यादा है, होते रहते हैं।
ये मेरा सेकेंड ड्रेस है और इसमें दो पैटर्न अवेलेबल है, दोनों ही रेयोन में है और दोनों के प्राइस मैंने सामने स्क्रीन पे लगा दिए हैं।
ये भी राउंड नेक है और इसकी डिजाइनिंग कुछ अलग है। ये हाफ में एकदम प्लेन है, बिल्कुल प्लेन आपको मिलेगा। और जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे तो देखें इस तरह से गोटा पट्टी का वर्क किया गया है। और इसकी भी एक खासियत है, ये भी ये स्ट्रेट स्ट्रेट में आपको ये सूट मिलेगा, यहाँ से कट मिलेगा आपको। और इसकी भी एक खासियत है गोटा पट्टी की, आप देखिए देखिए ये ऊपर से इसमें ज़्यादा गैप पे ये दिया गया है। नहीं रुकिए, देखिए ये काफ़ी गैप से दिया गया है। और जैसे जैसे ही हम नीचे जाते हैं, बिल्कुल नीचे जाते हैं, देखिए कितनी नज़दीक नज़दीक गोटा पट्टी दी गई है, जो इस ड्रेस को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाती है। और इस ड्रेस में आपको दो दो वेराइटी मिल जाएंगे। कलर तो बहुत सारे अवेलेबल है, लेकिन वैरायटी दो मिल जाएंगे। एक में है जिसमें कि है नेक के ऊपर में डिजाइनिंग किया गया, नेक के ऊपर गोटा पट्टी लगाया गया है और पूरा सेट माने सूट जो है वो प्लेन है। मैं आपको दोनों का ही कोड दे दूंगी, आपको जो पसंद आएगा वो ले लीजिएगा। मुझे ये पसंद आया कि मुझे किस तरह से वेयर करना है, इसके ऊपर में क्या लेना है, ये सब सोच करके मैंने इसे परचेज किया था। और इसमें देख, और इसके हैंड के ऊपर भी इतने सारे गोटा पट्टी दिए गए हैं।
टेन टेन लेयर इसमें बनाए गए हैं, जो कि सिंपल होने के साथ साथ काफ़ी माने कि रिच लुक देता है ये ड्रेस। और बैक से भी आप देखिए बिल्कुल प्लेन मिल जाएगा आपको, पीछे में कुछ भी नहीं है, एकदम प्लेन है। और रेट के अकॉर्डिंग ये बहुत ही अच्छा ड्रेस है, ये भी अंडर 500 ही है। और इसके ऊपर में मैंने ग्रीन दुपट्टा वेयर किया हुआ है, आप चाहें तो इसके ऊपर में गोल्डन भी ले सकते हैं। और क्योंकि ये गोल्डन ही गोटा पट्टी का वर्क है, लेकिन ये पूरा गोल्डन नहीं है, थोड़ा सा सिल्वरिश और गोल्डन दोनों ही मिक्स है। तो आप इसके ऊपर में गोल्डन, सिल्वर या वाइट दुपट्टा भी लेंगे तो बहुत ही अच्छा लगने वाला है। ये प्लाजो ही है, लेकिन बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा घेर वाला नहीं है नीचे से। इसमें आगे या पीछे दोनों तरफ ही इलास्टिक दिए गए हैं। ये काफ़ी स्ट्रेच हो रहा है और आपके कमर फोर्टी भी है तो आसानी से आपको आ जाएगी। और देखिए ये पूरे के पूरे प्लेन है। और ये जैसे जैसे नीचे जाते हैं लास्ट में नीचे में बस ये दो गोटा पट्टी का वर्क किया गया है। और इसके देखिए इसके घेर इतनी ही है, इतनी ज़्यादा है, जो कि काफ़ी है और बहुत ही अच्छा लुक देता है पहनने के बाद। आप देखिएगा ही सामने में पिक में आप देख ही रहे हो कैसा लग रहा है। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा, मेरी चॉइस कैसी है, आपको पसंद आई कि नहीं आई।
ये है मेरा थर्ड सूट और इसका मटेरियल रेयोन है और आप देख ही सकते हैं कि ये मेरे ऊपर कैसा लग रहा है।
और देखिए इसमें दो कलर अवेलेबल है और एक फुसिया पिंक जिसे बोलते हैं वो कलर भी है और ये कलर भी है। अभी अभी मैंने इस पर एक makeup लुक किया था तो थोड़ा सा पाउडर फाउंडेशन वगैरह लग गया है नेक पे, आप लोग माइंड मत करना। इसके नेक के ऊपर गोटा पट्टी की कितनी अच्छी डिटेलिंग की गई है जो इसे और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाता है। और डार्क कलर में लाइट कलर की एकदम सिल्वरिश काइंड ऑफ गोटा पट्टी दी गई है जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। इसे पहनने के बाद बहुत अच्छा लगता है अगर आप मैच करके पहनो तो। मैंने इस पे जो makeup लुक किया है अगर आप लोग नहीं देखे हो तो प्लीज़ जा कर के उसे भी चेक कर लेना। और ये नेक पर का वर्क है और ये जैसे जैसे नीचे जाता है आपको बूटा मिलते जाएंगे। और जब एकदम नीचे चले जाते हैं लास्ट में आप देखिए ये तीन बड़े बड़े बूटे दिए गए हैं जो इस सूट को बहुत ही अच्छा बनाता है, देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। और ये चार लाइन लाइनिंग भी गोटा पट्टी की दी गई है जो है सूट को काफ़ी हेवी बनाता है। और इसके पीछे इस सूट में भी देखें ये अप एंड डाउन वाले हैं, ये जो फर्स्ट पोर्शन यहाँ तक है और सेकंड यहाँ तक है। देखिए इससे इतने बड़े इतने अंतर हैं इसमें, कम से कम ये चार अंगुल का छोटा बड़ा है आगे और पीछे। और इसके हैंड के ऊपर भी देखें, हैंड पे भी काफ़ी अच्छी डिटेलिंग की गई है। देखिए पहनने के बाद ये इस तरह से आएगा हैंड में। और यहाँ पे बूटे भी मिलेंगे आपको। नेहरू कॉलर में है इसकी नेक और पीछे से देखिए पूरे प्लेन है, पीछे से आपको कुछ भी इसमें नहीं मिलता है। नेहरू कॉलर में है और आप देख ही सकते हैं बहुत अच्छा लुक है इसका। पहनने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। बहुत अच्छा लगा, ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और ये रहा है इसका शरारा, देखिए इसमें भी आगे पीछे इलास्टिक दी गई है और इसमें भी आपकी कमर अगर फोर्टी तक है तो आप इसे आराम से वेयर कर सकते हो। और देखिए इसकी ये देखिए इसमें थाई से कम है कपड़ा, उसके बाद चुन्नट चुन्नट करके ये थोड़ी सी माने घेर को बड़ा किया गया है। उसके बाद नीचे में फिर से चुन्नट की डिटेलिंग दी गई है और उसे और भी ज़्यादा बड़ा किया गया है। और इसके जो घेरे हैं देखिए इतनी ज़्यादा, एक पैर में आपको इतने घेरे आएंगे। देखिए तो पूरा फिट भी नहीं है, हाँ इतने घेरे आएंगे देखिए। और इसमें दो दो लेयर गोटा पट्टी का वर्क किया गया है फर्स्ट, फिर देखिए इस तरह से देखिए यहाँ पे दो है गोटा पट्टी का वर्क, यहाँ पे भी दो लाइन गोटा पट्टी का वर्क है। और जैसे ही हम नीचे आते हैं तीन लाइन आपको गोटा पट्टी की डिटेलिंग दी गई है। और साथ ही साथ इसमें देखिए वो समोसा कट वाले जो लेस होते हैं वो भी दिए गए हैं। और ये आगे और पीछे दोनों तरफ सेम है, ऐसा नहीं कि सिर्फ आगे ही दिया गया है, सेम देखिए आगे और ये रहा पीछे, दोनों तरफ इसके ऐसी डिटेलिंग दी गई। बहुत ही खूबसूरत लगता है ये पहनने के बाद। आप इसके साथ अच्छा सा makeup कर लो और रेडी हो जाओ, बहुत ही अच्छा लगेगा पार्टी में जाने के लिए।
और ये मेरा इस वीडियो का लास्ट सूट है और ये कॉटन मटेरियल में है और ये इस पिक में देखने में जितना डार्क शेड में दिख रहा है एक्चुअली में वैसे नहीं आया है। जिस तरह का ये आपको शो हो रहा है ये इतना ही रेड आया है।
और ये जो dress है अनारकली है और इसे लेने का मुझे काफ़ी दिन से बहुत मन था, लेकिन ये अंडर थाउजेंड था और थोड़ा सा हाई रेंज में था, तो इसलिए मैं वेट कर रही थी कि थोड़ा इसका दाम कम हो तो मैं लूँ। लेकिन मैं meesho से परचेज करते रहती हूँ तो मुझे meesho क्रेडिट मिला था, तो मैंने उसे उसी में ही इसे परचेज कर लिया है। कि इसका स्वीट हार्ट नेक है और साथ ही साथ कॉलर भी दिया गया है जो इसे और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाता है। इसमें बहुत सारे कलर्स अवेलेबल हैं।
और एक बात, अगर आप meesho क्रेडिट यूज करते हैं तो आपको ऑनलाइन पेमेंट ही करना होता है, आप सीओडी अवेलेबल नहीं है उसमें, आप सीओडी नहीं कर सकते हो। और देखिए इसमें फुल बाजू है ये, और इसमें जो सीप वर्क दिया गया है ना, आप देख सकते हो कितनी शाइन करती है और सेम कलर की है। इसमें आपको दिख रहा होगा थोड़ा सा वाइट जैसा चमक रहा है, शाइन जैसा कर रहा है, लेकिन वैसा नहीं है, ये रेड में रेड कलर से ही दिया गया है, जो कि जब शाइन करती है तो काफ़ी खूबसूरत लग रही है। और ये चिकनकारी वर्क में है और कॉटन का है, और ये आगे और पीछे दोनों साइड सेम है, पीछे भी है, इसलिए इसका थोड़ा रेट ज़्यादा है। जिसमें सिर्फ आगे वर्क है उसमें थोड़ा सा कम प्राइस है। और ये आपको कट माने स्ट्रेट सूट में भी आपको ये मिलता है, स्ट्रेट पीस भी आपको मिलेगा, लेकिन मुझे अनारकली लेना था तो मैंने अनारकली ही लिया। और इसमें देखिए आप नीचे छोटे-छोटे वर्क दिए गए ना, जैसे जैसे ये नीचे आते जाते हैं अनार, अब देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से एकदम फिनिशिंग के साथ वर्क किया गया है। ये वर्क इस ड्रेस को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाता है। और इसमें घेरा भी कम नहीं है, बहुत ज़्यादा है। आप देखो कैसे दिखाऊं, देखिए आप समझ सकते हैं कि कितना दूर जा रहा है ये, देखिए काफ़ी घेरा है। और सेम ऐसा ही वर्क आपको हैंड पे भी मिल जाएगा। जैसे आप नीचे आएंगे देखिए कितनी खूबसूरत इसमें एम्ब्रॉयडरी की गई है। देखिए यहाँ जो एम्ब्रॉयडरी किया गया है ना, ये बहुत ही अच्छा एम्ब्रॉयडरी है। तो फ्रेंड्स आपको कैसा लगा मेरा यह वीडियो, मेरा यह हॉल कैसा लगा? आपको अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको किस तरह की ड्रेस देखने पसंद है और आप कैसा ड्रेस देखना चाहते हो, तो मैं उसे परचेज करके ज़रूर आप लोग के लिए लेके आऊँगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ। Bye bye.